नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राज बहादुर है और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और मेरे इस यूट्यूब चैनल मोटिवेशनल फीवर को जरूर सब्सक्राइब करें तथा शेयर करें। मैं आज आपके लिए एक प्रेरणा दायक वीडियो लेकर आया हूँ. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त कर सकते हैं. मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं. भले ही आप कितने भी मुश पिश्किल से गुजर रहे हूं। रहुल को स्कूल जाना बहुत पसंद था लेकिन उसके माता पिता को उसके लिए किताबें और कपड़े खरीदने के पैसे नहीं थे। रहुल की मेहनत और लगन से वह अपने सभी विश्यों में अच्छा करने लगा। वह हर परीक्षा में टॉप करता था। उसके अध्यापक बहुत खुश थे और उन्होंने रहुल को आगे बढ़ने के लिए प्रोच्साहित किया। रहुल ने कड़ी मेहनत की और बारवी कक्षा में टॉप किया। वह इंजीनियरिंग की पढ़ाई करना चाहता था लेकिन उसके माता पिता उसके लिए इंजीनियरिंग की पढ़ाई का खर्च नहीं उठा सकते थे। राहुल बहुत निराश था लेकिन फिर भी उसने हार नहीं मानी उसने एक नौकरी करके इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए पैसे जुटाने का फैसला किया वह एक कपड़े की दुकान में काम करने लगा वह सुबह चा बजे से शाम आठ बजे तक काम करता था और फिर रात को पढ़ाई करता था राहुल दिन रात कड़ी मेहनत करता था वह कभी भी ठकता नहीं था वह जानता था कि उसे अपने सपने को पूरा करने के लिए कड़ी मेहनत करनी है एक साल बाद राहुल ने इंजीनियरिंग की परीक्षा में टॉप किया वह बहुत खुश था उसने अपने माता पिता और अपने अध्यापक को अपना सपना पूरा करने के लिए धन्यवाद दिया राहुल एक सफल इंजीनियर बन गया उसने एक अच्छी नौकरी पाली और अपने माता पिता को एक अच्छा जीवन दिया वह हमेशा अपने माता पिता और अपने अध्यापक का आभारी रहेगा जिन्होंने उसे हमेशा आगे बढ़ने के लिए प्रोचसाहित किया राहुल की कहानी हमें सिखाती है कि अगर हम मेहनत और लगन से काम करें तो हम अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए तो दोस्तों अगर आप सफलता चाहते हैं तो हिम्मत मत हारिए कड़ी मेहनत कीजिए और अपने सपनों को पूरा करने के लिए आगे बढ़ते रहे तो दोस्तों ये थी मेरी मोटिवेशनल वीडियो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तथा शेयर करें मैं उम्मीद करता हूँ कि ये आपको अपने सपनों को पूरा करने के लिए प्रेडित करेगी हमेशा याद रखें कि सपने पूरे होते हैं बस हार मत मानना मैं आपके साथ हूँ धन्यवाद